C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 2 की गनित की पाठ्य पुस्तक गनित का जादू 2 प्रस्तुत है इस पुस्तक का अध्याए 12 है इसका शीर्शक है लेना और देना प्रिष्ट 90 से प्रिष्ट 103 तक तो आईए अब सुनते हैं अध्याए 12 है शीर्शक लेना और देना प्रिष्ट 90 इस प्रिष्ट पर सबसे उपर नीले रंग के अक्षरों में इस अध्याए का शीर्शक लिखा है लेना और देना उसके बाई और अध्याए की संख्या लिखी है याने अध्याए 12 है और उसके ठीक साथ में एक बिल्ली का चित्र दिखाया गया है जिसके हाथ में एक पेंसिल है इसके नीचे लिखा है किन्नारी बाजार में मोती बेचती है ध्यान दीजिए, यहां पर मोती शब्द से पहले मोतियों का चित्र बनाया गया है वो दस मोतियों से बनी माला बेचती है, साथ ही खुले मोती भी बेचती है एक बार फिर ध्यान दीजिए, कि माला शब्द से पहले और मोती शब्द से पहले माला वो मोती का चित्र इन वाक्यों में बना कर दिखाया गया है रजिया को बारह मोती चाहिए, इसलिए किनारी ने उसे एक माला और दो मोती दिये अब पता करो कि और बच्चों को कितनी माला और कितने मोती अलग से मिले इस प्रिष्ठ पर दाई और उपर एक चित्र दिखाया गया है जिसमें किनारी बाजार में मोती बेचती हुई दिखाई गई है उसके चारों और कुछ बच्चे बैठे हैं और दो बिल्लियां भी ध्यान से उन्हें देख रही है इस प्रिष्ठ पर नीचे एक तालिका दी गई है इस तालिका में तीन शीरशक लिखे गए हैं सलेटी रंग के कॉलम में पहला शीरशक लिखा है मोती दूसरा शीरशक है दस मोतियों की माला और तीसरा शीरशक है खुले मोती इसी तालिका में बाई और हरे रंग के कॉलम में पांच बच्चों के नाम लिखे गए हैं रजिया, रीमा, आरिफ, सोनू, सिमर रजिया के सामने मोती शीरशक के नीचे लिखा है बारह और उसके ठीक आगे एक मोतियों की माला का चित्र दिखाया गया है जिसके उपर शीरशक लिखा है दस मोतियों की माला याने इस माला में दस मोती है और उसके ठीक आगे बैंगनी रंग के कॉलम में दो मोतियों का चित्र बनाया गया है और उसके उपर शीरशक के रूप में लिखा है खुले मोती इसके नीचे रीमा को चाहिए सत्रह मोती तो उसे मोतियों की कितनी माला चाहिए होंगी और कितने खुले मोती चाहिए ये रिक्तस्थान में आप भरें आरिफ को चाहिए 24 मोती तो उसे मोतियों की कितनी माला चाहिए होंगी और कितने खुले मोती चाहिए ये आप रिक्तस्थान में भरें इसी प्रकार सुनो को 35 मोती चाहिए तो उसे 10 मोतियों की कितनी माला और खुले मोती चाहिए ये रिक्तस्थान में आप भरें इसी तरह सिमर को 31 मोती चाहिए उसके सामने दिखाए गए दोनों कॉलम खाली छोड़े गए हैं तो उसे मोतीयों की कितनी माला चाहिए होंगी और कितने खुले मोती चाहिए ये रिक्तिस्थान में आप भारें इस प्रिष्ठ पर सबसे नीचे दो बिल्लियां आपस में बात कर रही हैं बड़ी बिल्ली छोटी बिल्ली से कह रही है रजिया और रीमा ने कुल मिला कर कितने मोती लिये इस प्रिष्ठ पर सबसे नीचे बादामी रंग के बकसे में महत्वपून जानकारी दी गई है के वे मोती, माचिस की तीली, बटन आदी सामगरी का प्रियोग करते हुए दस-दस समुहु बनाएं। स्वयम करके देखने के ये अनुभव उनकी समझ विकसित करने में सहायक होंगे। प्रिष्ठ 91 इस प्रिष्ठ पर बाईं और सबसे उपर रजिया का नाम लिखा है। प्रिष्ठ पर रजिया के पास एक माला और दो मोती है। एक दम ठीक तुम उसे ऐसे भी लिख सकते हो। बिल्ली के चित्र के दाईं और एक तालिका दी गई है। जिसमें सबसे उपर मोतीयों की माला का एक चित्र है और उसके ठीक साथ गुलाबी रंग के बकसे में खुले मोती का एक चित्र है। ये दोनों शीरशक के रूप में यहां दिखाए गए हैं। और उसके नीचे मोतीयों की माला के नीचे पीले रंग के बकसे में लिखा है एक और खुले मोतीयों के गुलाबी रंग के बकसे के नीचे लिखा है दो। इसी प्रकार दूसरे कॉलम में पीले रंग के बक्से में लिखा है एक और आसमानी रंग के बक्से में लिखा है साथ. और इसके नीचे याने प्रिष्ट पर तीसरे चित्र में दिखाया गया है कि बड़ी बिल्ली कह रही है सबसे पहले हम खुले मोतियों को एक साथ लेकर उन्हें गिन लेते हैं. सबसे उपर मोतियों की माला का एक चित्र है और उसके ठीक सामने दो खुले मोति रखे हैं और इसी प्रकार नीचे मोतियों की माला का एक चित्र है और साथ खुले मोति रखे हैं. और इसके दाई और तालिका में उपर दिखाई गई तालिका के अनुसार ही शीरशक के रूप में गुलाबी रंग के बकसे में पहले मोतियों की एक माला जिसमें दस मोती है उसका चित्र है और दूसरे बकसे में गुलाबी रंग के बकसे में खुले मोतियों का चित्र है और उसके नीचे लिखा है पीले रंग के बकसे में एक और आसमानी रंग के बकसे में लिखा है दो, याने बारह मोती, दस माला के अंदर और दो खुले मोती इसी प्रकार उसके नीचे लिखा है एक और साथ मतलब एक माला दस मोतियों की है तो माला में हुए दस मोती और खुले मोती हैं साथ इनको यदि हम जोडेंगे तो हो जाएंगे सत्रह मोती इसी प्रकार इसी तालिका में सबसे नीचे दाई ओर आस्मानी रंग के बकसे में लिखा है नौ और उसकी ओर चिन्हित करती हुई पैंसिल से इशारा करती हुई छोटी बिल्ली दिखाई गई है वो कह रही है यहां नौ मोती हैं इसलिए मैं इस खाने में नौ लिखती हूँ प्रिष्ठ बानवे इस प्रिष्ठ पर सबसे उपर बाई और बड़ी बिल्ली का चित्र है वो कह रही है चलो सभी मालाओं को इकठा करके एक साथ गिनते हैं इस बड़ी बिल्ली के ठीक सामने ऊपर एक माला और नीचे भी एक माला और उन दोनों के सामने कुछ खुले मोतीयों के चित्र हैं और उसके ठीक सामने एक तालिका दी गई है जमा का चिन्ह बनाया गया है और उस तालिका में शीरशक के रूप में, गुलाबी रंग के बकसों में दस मोतियों की एक माला और खुले मोती के रूप में एक मोती का चित्र दिखाया गया है उसके नीचे, पहले कॉलम में लिखा है एक और फिर दो इसी तरह दूसरे कॉलम में लिखा है एक और साथ और तीसरे कॉलम में लिखा है पीले रंग के बकसे में दो और आसमानी रंग के बकसे में लिखा है नौ और उसकी और इशारा करते हुए छोटी बिल्ली कह रही है यहां दो मालाएं हैं इसलिए मैं इस खाने में दो लिखती हूँ अब इस प्रिष्ठ पर बीच में बाई और बनाए गए चित्र को ध्यान से देखें इस चित्र में छोटी बिल्ली कुछ कह रही है मैं समझ गई रजिया और रीमा के पास कुल मिलाकर दो मालाएं और नौ मोती हैं बडी बिल्ली उत्तर स्वरूप कह रही है जो कि चित्र के माद्यम से इसके ठीक दाई और दिखाया गया है वो कह रही है ये सही है रजिया और रीमा के पास कुल मिलाकर 29 मोती हैं अभ्यास का समय पता करने की कोशिश करो कि रजिया और सोनू ने कितने मोती लिए इसके नीचे बाई और रजिया का नाम लिखा है फिर मोतियों की एक माला का चित्र है और दो रिक्त स्थान दिये गए है और फिर उसके बाद दो खुले मोतियों का चित्र है इसके ठीक नीचे बाई और सोनू का नाम लिखा है उसके सामने दस मोतियों की एक माला के तीन चित्र है और उसके आगे पाँच खुले मोतियों का चित्र है और इसके दाई और जमा का निशान बनाया गया है और एक तालिका दिखाई गई है इस तालिका के सबसे उपर वाले कॉलम में गुलाबी रंग के बकसे में पहले दस मोतियों की एक माला का चित्र और फिर खुले मोतियों का शीरशक के रूप में एक चित्र दिखाया गया है। इसके नीचे पीले रंग के बकसे में लिखा है एक और आस्मानी रंग के बकसे में पहले कॉलम में लिखा है दो इसी प्रकार दूसरे कॉलम में पीले रंग के बकसे में लिखा है तीन और आस्मानी रंग के कॉलम में लिखा है पांच और इसके नीचे के कॉलम को खाली छोड पीले रंग का बक्सा और आसमानी रंग का बक्सा दोनों खाली छोड़े गए हैं। रीमा और आरिफ के मोती इसके नीचे लिखा है रीमा उसके पास है मोतियों की एक माला फिर रिक्त स्थान है और कुछ खुले हुए मोती। आरिफ के नाम के आगे मोतियों की दो मालाओं के चित्र हैं और कुछ खुले हुए मोती। इसके ठीक दाई और गुलाबी रंग के बकसे में शीरशक के रूप में पहले दस मोतियों की एक माला का चित्र है और फिर खुले मोतियों के शीरशक के रूप में एक मोती का चित्र दिखाया गया है। रीमा के नाम के आगे पीले रंग के बकसे में पहले कॉलम में लिखा गया है एक और आस्मानी रंग के पहले कॉलम में लिखा गया है साथ। इसी प्रकार दूसरे कॉलम में पीले रंग के बकसे में आरिफ के नाम के सामने लिखा गया है दो और खुले मोतियों वाले शीरशक के नीचे दूसरे कॉलम में आस्मानी रंग के बकसे में लिखा गया है चार और तीसरे कॉलम को पीले रंग के बकसे और आस्मानी रंग के बकसे को खाली छोड़ा गया है और इस तालिका से पहले जमा का चिन्न भी बनाया गया है बड़ी बिल्ली कह रही है सही, अब इन्हें जोड़ो तो इसके ठीक दाई और छोटी बिल्ली का चित्र है वो कह रही है रीमा के पास सत्र है और आरिफ के पास चौबीस मोती है इसके ठीक नीचे एक और चित्र है जिसमें रेखा के उपर मोतियों की एक माला का चित्र है उसके आगे रिक्त स्थान है और फिर कुछ खुले मोतियों के चित्र है और लाइन के नीचे दो मोतियों की मालाओं के चित्र है और कुछ खुले मोतियों के चित्र है इसके ठीक दाईयोर छोटी बिल्ली का चित्र है छोटी बिल्ली अपना सिर खुजाते हुए परिशान मुद्रा में कह रही है मुझे सारे खुले मोतियों को एक साथ गिनना है इसके ठीक नीचे छोटी बिल्ली कह रही है यहां ग्यारह खुले मोति हैं मैं इस खाने में क्या लिखूं? इसके दाइं और एक तालिका दी गई है उससे पहले जमा का चिन है इस तालिका के शीरशक के रूप में गुलाबी रंग के बकसे में पहले दस मोतियों की माला का एक चित्र है और फिर खुले मोतियों के शीरशक के रूप में एक मोती का चित्र है इसके नीचे पीले रंग के पहले बकसे में एक लिखा है आस्मानी रंग के बकसे में लिखा है साथ, दूसरे कॉलम में पीले रंग के बकसे में लिखा है दो, और आस्मानी रंग के बकसे में लिखा है चार, और इसके ठीक नीचे तीसरे कॉलम को खाली छोड़ा गया है, याने पीले रंग के और आस्मानी रंग के बकसों को खाली छ दिखाया गया है जिसमें उपर मोतियों की एक माला का चित्र है उसके बाद खाली स्थान छोड़ा गया है और फिर कुछ खुले मोति दिखाये गए हैं और उनको एक तीर के निशान से मोतियों की माला की तरफ चिन्हित किया गया है और इसके नीचे मोतियों की दो मालाओं का चित्र है और कुछ खुले मोतियों का चित्र भी है उनकी ओर देखते हुए बड़ी बिल्ली कह रही है दस खुले मोतियों से एक माला बनती है तो यहाँ एक माला और जोड़ देंगे इसके ठीक दाई ओर छोटी बिल्ली पेंसिल से तालिका की ओर इशारा करते हुए कह रही है मैं छोटा एक यहां लिखूंगी ताके मुझे एक और नई जोड़ी हुई माला याद रहे और उसने तालिका में पहले रंग के पीले बकसे में बड़ा एक के ऊपर छोटा एक लिख दिया है और उसके ठीक सामने आस्मानी रंग के बकसे में पहले कॉलम में साथ लिखा है और उसके नीचे वाले दूसरे कॉलम में पीले रंग के बकसे में लिखा है दो और आस्मानी रंग के बकसे में दूसरे कॉलम में लिखा है चार और तीसरे कॉलम को खाली छोड़ा गया है प्रिष्ठ 94 इस प्रिष्ठ पर बाई और सबसे उपर मोतियों की दो मालाओं का एक के उपर एक चित्र है और उसके नीचे मोतियों की दो मालाओं का अगल बगल में बनाया गया एक चित्र और उसके साथ में एक खुले हुए मोती का चित्र है बड़ी बिल्ली उसकी तरफ देखते हुए कह रही है अच्छा अब बताओ कितने मोती हुए छोटी बिल्ली हाथ में पैंसिल लिये तालिका की ओर इशारा करते हुए कह रही है मैंने मोती के डिब्बे में एक लिख दिया है आप देख सकते हैं कि जिस तालिका की ओर वो इशारा कर रही है उसमें खुले हुए मोतीयों के शीरशक वाले कॉलम में सबसे नीचे वाले बकसे में एक लिखा है इसके नीचे वाले चित्र में बड़ी बिल्ली इशारा कर रही है और उसके ठीक सामने ऊपर नीचे मोतीयों की दो मालाएं और उसके नीचे मोतीयों की दो मालाएं और एक खुले मोती का चित्र है बड़ी बिल्ली कह रही है अच्छा है अब तुम सारी मालाएं गिनो छोटी बिल्ली पेंसिल से तालिका की ओर इशारा करते हुए कह रही है मैंने माला के खाने में चार लिख दिया है आप देख सकते हैं कि तालिका में माला शीरशक वाले कॉलम में सबसे नीचे वाले पीले रंग के बकसे में चार लिखा गया है इस प्रिष्ट पर सबसे नीचे बाई और छोटी बिल्ली का प्रसन्न होते हुए एक चित्र दिखाया गया है वो खुशी में कह रही है आहा रीमा और आरिफ के पास कुल मिलाकर चार मालाएं और एक मोती है इसके दाई और बड़ी बिल्ली का चित्र है और वो कह रही है एक दम ठीक कुल मिलाकर रीमा और आरिफ के पास एक तालीस मोती है प्रिष्ट पिच्चानवे इस प्रिष्ट पर बाई और एक चीन्टी कह रही है मैं दूसरे तरीके से इसे बहुत जल्दी कर सकती हूँ बहुत आसान है अगर आरिफ रीमा को तीन मोती देता है तो रीमा के पास बीस हो जाएंगे आरिफ के पास एक्कीस रह जाएंगे और फिर बीस जमा एक्कीस बराबर एक्तालीस हुए इसके दाई और चीन्टी का एक और चित्र है वो कह रही है आहे पर मेरा उत्तर तो अलग है सत्र है जमा पैंतीस बराबर है चारसो बारह इसके बाई और लिखा है क्या तुम इसे और किसी तरीके से कर सकते हो इसके ठीक नीचे लिखा है लिख कर जोडो और बिना लिखे भी पता करो कुल मिलाकर यहां कितने मोती है इस प्रिष्ठ पर दाई और तालीका क हरे रंग के बकसे में दिखाई गई है इसमें पीले रंग के बकसे में शीर्षक वाले कॉलम में मोतियों की एक माला का चित्र है और आसमानी रंग के कॉलम में शीर्षक के रूप में खुले मोति का एक चित्र है इन दोनों के बाई और रीमा और उसके नीचे सोनू का नाम लिखा है और उसके साथ में जमा का चिन्ध बनाया गया है पीले रंग के कॉलम में पहले बकसे में एक और आसमानी रंग के बकसे में साथ लिखा गया है इसी प्रकार पीले रंग के कॉलम में दूसरे बकसे में तीन और फिर आस्मानी रंग के बकसे में पांच लिखा गया है इसके नीचे आप से एक प्रश्न पूछा गया है लिखा है यहां कुल, खाली स्थान, मोती हैं इस खाली स्थान को भरें इस तालिका के ठीक बाएं और याने ख़ तालिका दी गई है इसमें भी शीरशक के रूप में मोती की माला और खुले मोती का चित्र दिखाया गया है और बाएं और उपर आरिफ और नीचे रजिया का नाम लिखा है और उनके सामने जमा का चिन्ह बनाया गया है आरिफ के नाम के सामने माला वाले कॉलम में लिखा है दो और खुले मोती वाले कॉलम में लिखा है चार रजिया के नाम के सामने माला वाले कॉलम के अंदर लिखा है एक और खुले मोती वाले कॉलम में लिखा है दो और इसके नीचे वाले कॉलम को खाली छोड़ा गया है और आपसे एक प्रश्ण पूछा गया है लिखा है यहां कुल खाली स्थान मोती है इस खाली स्थान को भरें और इसके नीचे लिखा है कवाले सवाल को ख के साथ स्थान आपस में बदलिये। इसके नीचे लिखा है कितने ज्यादा मोती हैं। इसके नीचे बकसे में तालिका कह दी गई है। इसमें भी मोतियों की माला का शीरशक के रूप में चित्र है और खुले मोतियों के शीरशक के रूप में एक मोती का चित्र है। और इसमें बई और उपर सोनू का नाम लिखा है और नीचे लिखा है आरिफ और उसके दाई और घटा का चिन्ह बनाया गया है। सोनू के नाम के सामने पहले कॉलम में याने मोतियों की माला वाले कॉलम में पीले रंग के बकसे में लिखा है तीन उसके साथ वाले आसमानी कॉलम में याने खुले मोतियों वाले कॉलम में लिखा है पांच आरिफ के नाम के सामने मोतियों की माला वाले कॉलम में पीले रंग के बकसे में लिखा है दो इसी तरहे उसके साथ वाले आसमानी रंग के बकसे में लिखा है चार नीचे एक प्रश्न पूछा गया है सूनू के पास आरिफ से खाली स्थान मोती ज्यादा है इस खाली स्थान को भरी इस प्रिष्ठ पर दाई और सबसे नीचे तालिका ख़ दिखाई गई है इसमें भी शीरशक के रूप में पीले रंग के बकसे में मोतियों की माला और आस्मानी रंग के बकसे में खुले मोतियों के शीरशक के रूप में एक खुले मोती का चित्र है इस तालिका के बाई और लिखा है आरिफ और उसके नीचे लिखा है रजिया और उसके दाई और घटा का चिन्ह बनाया गया है आरिफ के नाम के सामने पीले रंग के बकसे में लिखा है दो और आस्मानी रंग के बकसे में लिखा है चार रजिया के नाम के सामने पीले रंग के बकसे में लिखा है एक और आस्मानी रंग के बकसे में लिखा है दो नीचे लिखा है आरिफ के पास रजिया से खाली स्थान मोती ज्यादा है प्रिष्ट 96 ग सिमर के पास रीमा से कितने मोती ज्यादा है इसके नीचे लिखा है सिमर सिमर के नाम के सामने मोतीयों की तीन मालाएं और एक खुले मोती का चित्र है उसके ठीक नीचे लिखा है रीमा रीमा के नाम के सामने मोतीयों की एक माला, दो रिक्तस्थान और साथ खुले मोतीयों का चित्र है और इसके ठीक दाइं और एक तालिका दिखाई गई है जिसकी और छोटी बिली पैंसिल से इशारा कर रही है इस तालिका में भी गुलाबी रंग के बकसे में मोतियों की एक माला और खुले मोतियों के रूप में एक मोतियों का चित्र है मोतियों की माला के नीचे तीन लिखा है और इसी के दाई और आसमानी रंग के बकसे में लिखा है एक मोतियों की माला के नीचे दूसरे कॉलम में एक लिखा है और उसके दाई और आसमानी रंग के बकसे में लिखा है साथ इसके नीचे बाई और बड़ी बिल्ली का चितर दिखाया गया है वो कह रही है पर हम एक मोती में से साथ मोती कैसे निकाल सकते हैं छोटी बिल्ली उत्तर के रूप में कह रही है सिमर के पास 31 मोती है रीमा के पास 17 मोती है इसके नीचे बाई और बड़ी बिल्ली का चित्र दिखाया गया है वो कह रही है हम सिमर की एक माला खोल देते हैं इसके ठीक सामने इस प्रिष्ठ के बीचों बीच एक चित्र दिखाया गया है जिसमें मोतीयों की दो मालाएं दिखाई गई है और तीसरी माला का चित्र दिखाकर उसके उपर नीले रंग से काटा लगा दिया गया है और फिर एक तीर के माध्यम से ये दिखाया गया है कि उसमें से कितने मोती बाहर निकले और उसके ठीक नीचे मोतीयों की एक माला, दो खाली स्थान और साथ खुले मोतीयों का चित्र है छोटी बिल्ली कह रही है अच्छा तो अब सिमर के पास दो मालाएं और ग्यारह मोती हो जाएंगे इस प्रिष्ठ पर सबसे नीचे बीच में एक तालिका दी गई है इस तालिका में भी मोतियों की माला का शीरशक और खुले मोतियों के रूप में एक मोति का शीरशक दिखाया गया है मोतियों की माला वाले शीर्शक के नीचे पहले कॉलम में पीले रंग के बकसे में तीन लिखा है और उसके उपर लाल रंग से एक लाइन खींच दी गई है और उसके ठीक बाई और उपर लिखा है दो और इसके साथ वाले आसमानी रंग के बकसे में लिखा है एक और उसके बाई और उपर लिखा है छोटा एक और इसके नीचे वाले कॉलम में पीले रंग के बकसे में लिखा है एक और आसमानी रंग के बकसे में लिखा है साथ और इस तालिका के बाई और घटा का चिन्ह बनाया गया है छोटी बिल्ली पैंसिल से इशारा करते हुए कह रही है याद रखने के लिए मैं तीन काट दूँगी और माला वाले खाने में दो लिख दूँगी दाई और बैठी हुई बड़ी बिल्ली पेंसिल से इशारा करते हुए कह रही है मोती के खाने में एक लिख दो ताके याद रहे के कुल ग्यारह मोती हैं प्रिष्ट सत्तानवे इस प्रिष्ट पर बैएं और उपर बड़ी बिल्ली एक तालिका की और देखते हुए कह रही है आब ये आसान है तुम ग्यारह मोतीयों में से साथ मोती निकाल सकते हो उसके ठीक सामने सिमर का नाम लिखा है और उसके दाई और मोतीयों की दो मालाएं हैं और उसके ठीक साथ में खुले मोतीयों का चित्र है कुल ग्यारह खुले मोतीयों में से साथ मोतीयों के उपर काटा का निशान लगा दिया गया है इसी प्रकार नीचे रीमा का नाम लिखा है मोतीयों की एक माला का चित्र है उसके साथ में खाली स्थान है और फिर साथ खुले मोतियों का एक चित्र है जिन पर काटा लगा हुआ है इसके ठीक दाई और एक तालिका बनी हुई है इस तालिका में पीले रंग के पहले बकसे में तीन लिखकर उस पर काटा का निशान लगा दिया गया है और उसके बई और ऊपर छोटा दो लिखा गया है इसी प्रकार इसके साथ वाले आसमानी रंग के बकसे में एक लिखा गया है और उसके बई और छोटा एक बना दिया गया है इसके नीचे वाले कॉलम में पीले रंग के बकसे में एक लिखा गया है और उसके साथ वाले आसमानी कॉलम में साथ लिखा गया है और इसके नीचे वाले तीसरे कॉलम में आसमानी रंग के बकसे में लिखा गया है चार और पैंसिल से इशारा करते हुए छोटी बिल्ली कह रही है हाँ मैंने मोतियों के खाने में चार लिख दिया है इसके नीचे वाले चित्र में बड़ी बिल्ली अपने बाई और बने हुए चित्र की और इशारा करते हुए कह रही है अरे ये तो बहुत जल्दी हो गया अब दो मालाओं में से एक माला को निकाल लो उसके ठीक सामने दो मालाओं का चित्र है और चार खुले मोतियों का चित्र है और उसके नीचे एक माला का चित्र है लेकिन उपर बनी हुई दो मालाओं में से पहली माला के उपर नीले रंग की रेखा से काटे का निशान लगाया गया है इसी प्रकार नीचे वाली माला के उपर भी नीले रंग की रेखा से काटा का निशान लगाया गया है इसके ठीक दाई और बनी तालिका में सबसे नीचे वाले कॉलम में पीले रंग के बकसे की और इशारा करते हुए छोटी बिली कह रही है मैंने माला वाले खाने में एक लिख दिया है इसके नीचे वाले चित्र में बड़ी बिल्ली छोटी बिल्ली से कह रही है सिमर के पास रीमा से एक माला और चार मोती ज्यादा है छोटी बिल्ली खुश होते हुए कह रही है ठीक, सिमर के पास रीमा से चौदह मोती ज्यादा है प्रिष्ट अठानवे अभ्यास का समय तनीशा के पास सत्रह पैंसिल है सिया के पास पचीस पैंसिल है कुल मिलाकर कितनी पैंसिलें हैं इसके नीचे बईयोर लिखा है तनीशा उसके नाम के सामने पीले रंग के बकसे में लिखा है एक और आसमानी रंग के बकसे में लिखा है साथ सिया के नाम के सामने जमा का चिन्ह लगा है और पीले रंग के बकसे में लिखा है दो और आस्मानी रंग के बकसे में लिखा है पांच और इसके दाई और एक चीटी का चितर दिखाया गया है वो कह रही है अगर सिया तीन पैंसिलें तनीशा को दे देती है तब तनीशा के पास बीस पैंसिलें हो जाएंगी बीस जमा बाईस को जोड़ना आसान है इसके नीचे लिखा है मुनिजा की कक्षा में अंग्रेजी कहानियों की तेरह किताबें और हिंदी की बाईस हैं कुल मिलाकर कितनी कहानी की किताबें हैं इसके ठीक दाई और एक तालिका बनाई गई है जिसमें पीले रंग के बकसे में लिखा है पहले कॉलम में एक और आस्मानी रंग के बकसे में पहले कॉलम में लिखा है तीन उसके ठीक नीचे पीले रंग के बकसे में दूसरे कॉलम में लिखा है दो और आस्मानी रंग के बकसे में दूसरे कॉलम में लिखा है दो और तालिका के बाई और जमा का चिन्ह बनाया गया है इस तालिका के तीसरे कॉलम के दोनों बकसों को खाली छोड़ा गया है इसके नीचे लिखा है साक्षी के पास तेईस फल थे उसने पंद्रह फल खा लिये उसके पास कितने फल बचे इसके ठीक सामने घटा का चिन्न बना है और पहले कॉलम में पीले रंग के बकसे में लिखा है दो और आस्मानी रंग के बकसे में लिखा है तीन इसी तरहे दूसरे कॉलम में पीले रंग के बकसे में लिखा है एक और आसमानी रंग के बकसे में लिखा है पांच तीसरे कॉलम के दोनों बकसों को खाली छोड़ा गया है इस प्रिष्ठ पर इसके नीचे लिखा है दलजीत के पास 35 कंचे हैं अरविंद के पास पचीस कंचे हैं। उनके पास कुल कितने कंचे हैं। इसके दाई ओर जमा का चिन्ह बनाया गया है। उसमें पीले रंग के बकसे में पहले कॉलम में लिखा है तीन और आस्मानी रंग के बकसे में पहले कॉलम में लिखा है पाँच। इसी प्रकार पीले रंग के बकसे में दूसरे कॉलम में लिखा है दो और आस्मानी रंग के बकसे में दूसरे कॉलम में लिखा है पांच और इसके नीचे वाले कॉलम को खाली छोड़ा गया है निशा के पास 32 चूडियां हैं, सुखी के पास 16 चूडियां हैं, निशा के पास सुखी से कितनी चूडियां ज्यादा हैं तालिका से पहले घटा का चिन्न बनाया गया है और पीले रंग के बकसे में पहले कॉलम में लिखा है तीन और आसमानी रंग के बकसे में पहले कॉलम में लिखा है दो उसके नीचे पीले रंग के बकसे में दूसरे कॉलम में लिखा है एक और आसमानी रंग के बकसे में दूस कॉलम में लिखा है 6 और इसके नीचे वाले कॉलम को खाली छोड़ा गया है प्रिष्ट निन्यानवे इस प्रिष्ट पर सबसे OOPER गुलाबी रंग के अक्षरों में लिखा है बेंकटेश की कैंटीन इसके नीचे बेंकटेश की कैंटीन का चित्र दिखाया गया है जिसमें वैंकटेश अपने सिर को खुजाता हुआ कुछ सोच रहा है उसके ठीक सामने दो टेबल पर कुछ बच्चे बैठे हुए कुछ खा रही हैं और बाई और एक वेटर एक ट्रे में खाने का कुछ सामान लाता हुआ दिखाया गया है इसके ठीक बाई और उपर सलेटी रंग के बकसे में लिखा है बिल बनाने में वैंकटेश की मदद करो इसके नीचे गुलाबी रंग के बकसे में दाई और उपर शीर्शक के रूप में लिखा है रुपाए और बाई और लिखा है डोसा उसके ठीक सामने लिखा है तेईस रुपाए इसके नीचे बाई और लिखा है उत्पम और उसके ठीक सामने लिखा है अठाईस रुपाए और इन दोनों के नीचे बाई और लिखा है कुल और उसके सामने खाली स्थान दिया गया है इस खाली स्थान को भरी इसके नीचे हलके हरे रंग की तालिका में सबसे उपर दाई और लिखा गया है रुपाए और बाई और लिखा गया है इडली उसके ठीक सामने दाई और लिखा है पंद्रह रुपाए इसी प्रकार लिखा है कॉफी और उसके सामने दाई और लिखा है आठ रुपए इसके नीचे बाई और लिखा है कुल और दाई और एक खाली बकसा दिया गया है इस खाली स्थान को भरिंग इस प्रिष्ट पर बादामी रंग के बकसे में दाई और उपर लिखा है रुपए और बाई और लिखा है दही वड़ा उसके ठीक सामने लिखा है पचीस रुपए इसके नीचे बाई और लिखा है मिर्ची चावल जिसके ठीक सामने दाई और लिखा है अठारह रुपए इसी प्रकार इस प्रिष्ठ पर पीले रंग के बकसे में दाई और उपर लिखा है रुपए इसके ठीक बाई और नीचे लिखा है सूप जिसके सामने लिखा है 27 रुपए सूप के नीचे लिखा है नूडल्स जिसके ठीक सामने लिखा है 15 रुपए और नूडल्स के नीचे लिखा है कुल जिसके सामने एक खाली बकसा दिया गया है इस खाली स्थान को भरें इस प्रिष्ठ पर सबसे नीचे बादामी रंग की बकसे में महतपून जानकारी दी गई है शिक्षकों के लिए निर्देश इस अध्याय में कुछ उदाहरणों द्वारा जोड और घटा के तरीके यने अलगौरिदम समझाए गए हैं पर ये ध्यान रहे कि केवल विधी सीखने से संक्रियाओं की अवधारणात्मक समझ विकसित नहीं होती है इसके लिए जरूरी है कि हम उन्हें बहुत सारे इबारती सवाल दें और उन्हें वैकल्पित तरीके ढूनने के लिए प्रेरित करें प्रिष्ठ एक सौ चलो अब कुछ खरी दें इस प्रिष्ठ पर बाई और एक पिता का चित्र दिखाया गया है वो अपनी पुत्री से कह रही हैं ओ लगता है तुम्हें दोबारा ग्रिह कारिय मिला है पुत्री खुश होते हुए कह रही है नहीं इस बार मुझे आठ पैंसिलें और पांच रबड खरीदनी है इसके नीचे बने हुए चित्र में पिता के हाथ में कुछ पैंसिलें हैं और वे कह रही है जरूर पैंसिलें 16 रुपाई की और रबड 15 रुपाई की हैं इसके नीचे बने हुए चित्र में अपने सिर को खुजाते हुए पुत्री कह रही है ओ 16 रुपाई का मतलब एक 10 रुपाई का नोट और 6 एक एक रुपाई के सिक्के उसके ठीक सामने बाई और दस रुपाए के एक नोट का और एक एक रुपाए के छे सिक्कों का चित्र बना हुआ है उसके नीचे दस रुपाए के एक नोट और एक एक रुपाए के पांच सिक्कों का चित्र बना हुआ है प्रिष्ट 101 एक, इस प्रिष्ट पर सबसे उपर बने हुए चित्र में वो लड़की अपने सामने बनी हुई तालिका को देखते हुए कह रही है, तब इसे मैं ऐसे लिख सकती हूँ. ठीक दाई और जमा का चिन्ह बनाया गया है और पीले रंग के बकसे में पहले कॉलम में लिखा है एक और आसमानी रंग के बकसे में दूसरे कॉलम में लिखा है छे, इसी प्रकार दूसरे कॉलम में लिखा है एक और उसके ठीक सामने आसमानी कॉलम में लिखा है पांच और इ इस प्रिष्ठ पर बीच में बने हुए चित्र में वो कन्या अपने सामने बनी हुई तालिका को देखते हुए और अपने ऊपर बने हुए चित्र को देखते वो समझते हुए कह रही है। मैं सबसे पहले सारे सिक्के एक साथ रख देती हूँ। मेरे पास ग्यारह सिक्के हैं। इसका मतलब दस रुपए का एक नोट और एक एक रुपए का सिक्का। बालिका के ठीक ऊपर दस रुपए का एक नोट और उसके सामने पाँच सिक्के और उसके ठीक नीचे दस रुपए का एक नोट और उसके ठीक सामने पाँच सिक्के दिखाये गए हैं। लेकिन इन सभी को सलेटी रंग के घेरे में दिखाया गया है और एक सिक्के को अलग से दिखाया गया है। और इस चित्र में बालिका के दाई और जमा का चिन्ह बनाया गया है और उसके सामने एक तालिका दिखाई गई है। तालिका में सबसे उपर गुलाबी रंग के बकसों में दस रुपई के नोट को शीरशक के रूप में दिखाया गया है और उसके साथ वाले गुलाबी रंग के बकसे में एक रुपई के सिक्के को शीरशक के रूप में दिखाया गया है इसके ठीक नीचे पीले रंग के बकसे में एक बड़ा एक लिखा गया है और उसके उपर छोटा एक लिखा गया है इसके दाई और सलेटी रंग के बकसे में छै लिखा गया है इसी प्रकार दूसरे कॉलम में पीले रंग के बकसे में एक और उसके साथ वाले सलेटी कॉलम में पांच लिखा गया है पांच के नीचे सलेटी रंग के कॉलम में एक लिखा गया है और उसके बाई और पीले रंग के बकसे को खाली छोड़ा गया है इस प्रिष्ठ पर सबसे नीचे बनाए गए चित्र में पिता कह रही हैं बहुत अच्छा अब तुम देख सकती हो के यहां कुल मिलाकर तीन नोट है उनके ठीक सामने एक तालिका बनाई गई है उससे पहले जमा का चिन है उस तालिका में शीरशक के रूप में दस रुपए का नोट और एक रुपए का सिक्का दिखाया गया है और पीले रंग के पहले बकसे में बड़ा एक वचोटा एक लिखा गया है उसके ठीक सामने सलेटी रंग के बकसे में लिखा गया है चै पीले रंग के बकसे में दूसरे कॉलम में लिखा गया है एक उसके ठीक साथ बाई और लिखा गया है सलेटी रंग के बकसे में पांच इसी प्रकार इसके नीचे वाले याने तीसरे कॉलम में पीले रंग के बकसे में लिखा गया है तीन वो उसके साथ वाले सलेटी कॉलम में लिखा गया है एक प्रिष्ठ एक सौ दो इस प्रिष्ठ पर सबसे उपर बालिका का चित्र दिखाया गया है और वो कह रही है मुझे तुम्हें 31 रुपाई देने हैं लेकिन मेरे पास 40 रुपाई हैं इसके नीचे बनाए गए चित्र में पिता कह रहे हैं तो पता करो तुम्हें कितने पैसे वापस मिलेंगे एक रुपाई का सिखा दिखाया गया है उसके नीचे पीले रंग के बकसे में लिखा गया है चार और सलेटी रंग के बकसे में लिखा है शून्य और पीले रंग के बकसे में दूसरे कॉलम में लिखा है तीन वो उसके ठीक सामने सलेटी रंग के बकसे में दूसरे कॉलम में लिखा है एक और इसके बाई और घटा का चिन्न बनाया गया है और इस तालिका में सबसे नीचे वाले दोनों कॉलम को खाली छोड़ा गया है इस चित्र में बालिका कह रही है मुझे खाली स्थान रुपए वापस मिलेंगे इस खाली स्थान को भरी इस प्रिष्ठ पर सबसे नीचे बादामी रंग के बकसे में महत्वपून जानकारी दी गई है शिक्षकों के लिए निर्देश बच्चे खेलने वाले नोट स्वयम बनाएं उन्हें इनके प्रियोग से भिन प्रकार के अभ्यास तथा खेल दिये जा सकते हैं जिसमें आसान गणनाएं होती हैं प्रिष्ठ एक सो तीन अभ्यास का समय शेखर के पास 32 रुपए हैं उसने 17 रुपए की गेंद खरी दी उसके पास कितने रुपए बाकी बचे हैं इस प्रिष्ठ पर बाईयोर एक तालिका दी गई है जिसमें शीर्शक के रूप में 10 रुपए का नोट वह 1 रुपए का सिक्का दिखाया गया है उसके नीचे पीले रंग के बकसे में 3 लिखा गया है वह सिक्के के नीचे 2 लिखा गया है दूसरे कॉलम में 10 रुपए के नोट के नीचे लिखा गया है एक वह इसके साथ वाले कॉलम में सलेटी रंग के बकसे में लिखा गया है साथ और इस तालिका के बाईयोर घटा का चिन्ध बनाया गया है और इसके तीसरे कॉलम को खाली छोड़ा गया है इसके ठीक दाइयोर एक चीन्टी का चित्र है वो कह रही है मेरे पास एक आसान तरीका है अगर मैं 32 में से 2 सिक्के और 17 में से 2 सिक्के निकाल लूँ तो मेरे पास बचेंगे 30 और 15 रुपाए इसके नीचे लिखा है सोनी ने 24 रुपाए के बिस्किट तथा 16 रुपाए का चिप्स का पैकेट खरीदा उसे कितने रुपाए देने होंगे इसके नीचे बाई और एक तालिका दिखाई गई है जिसके साथ में जमा का चिन्ध बना है तालिका में शीरशक के रूप में दस रुपाए का नोट और एक रुपाए के सिक्के का चित्र दिखाया गया है दस रुपाए के नोट के नीचे पहले कॉलम में पीले रंग के बकसे में लिखा है दो एक रुपाई के सिक्के के नीचे पहले कॉलम में आस्मानी रंग के बकसे में लिखा है चार इसी प्रकार दूसरे कॉलम में पीले रंग के बकसे में लिखा है एक और दूसरे कॉलम में आस्मानी रंग के बकसे में लिखा है छै और इन दोनों के नीचे खाली कॉलम दिखाया गया है इसके साथ सोनी का चित्रदाईयोर दिखाया गया है सोनी कह रही है इसे बिना लिखे करने की कोशिश करो इस प्रिष्ठ पर सबसे नीचे लिखा है पंटूश के पास 64 रुपाए हैं मेले में उसने 49 रुपाए खर्च कर दिये उसके पास अब कितने रुपाए बचे ह इसके नीचे बाईयोर तालिका दिखाई गई है जिसमें 10 रुपाए का नोट वए 1 रुपाए का सिक्का शीरशक के रूप में दिखाया गया है 10 रुपए के नोट के नीचे पीले रंग के बकसे में पहले कॉलम में लिखा है 6 वह सलेटी कॉलम में लिखा है पहले बकसे में 4 और इस तालिका के बाईयों और घटा का चिन्न बनाया गया है इस तालिका में पीले रंग के बकसे में दूसरे कॉलम में लिखा गया है तीन वो उसके साथ वाले सलेटी रंग के कॉलम में लिखा गया है नौ और इन दोनों के नीचे खाली कॉलम दिखाया गया है इसके दाई और बनाए गए चित्र में फंटूश कह रहा है इसे बिना लिखे भी हल करने की तरकीब ढूंढो। इसी के साथ 15 अध्यायों की इस पुस्तक का अध्याय बारह यहां समाप्त हुआ। वाचक बाबला कोचर, तक्नीकी समन्वे बटिलैंगलिंग्डो, निर्माण सहयोग रुची शर्मा, निर्देशन वन निर्माण वंधना अरिमर्दन तथा प्रस्तुती C.I.E.T.N.C.E.R.T. नैदिल्ली भारत।